सब्सक्राइब करिए Techky Yasser यूट्यूब चैनल को, साथ में लगा बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि आपको मिले मेरे वीडियोस के अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।
Hello guys, welcome to Techky Yasser YouTube channel. और गाइस, कौन से फोन खरीदना चाहिए, कौन से फोन लेना चाहिए, कौन से फोन बेस्ट है, ये तो हम सब बताते ही है, बट कौन से फोन से आपको बच के रहना चाहिए, पर्टिकुलरली यहाँ पर मैं 15,000 की रेंज में आपको कौन से फोन को अपने से दूर रखना चाहिए, सारी चीजें आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इसी बात पे कर दो एक लाइक, ये वीडियो का लाइक टारगेट रखते हैं हम सिर्फ 500 लाइक्स का। I hope कि आप मुझसे प्यार करते हो तो लाइक कर ही दोगे। सो गाइस, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। और सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, मेरे कोई ब्रांड से ऐसा दुश्मनी नहीं है कि भाई हाँ ये ब्रांड से मैं चिढ़ता हूँ ये ब्रांड को मना करो। सारे ब्रांड्स को लूंगा और जो जो मॉडल्स आपको नहीं लेना चाहिए, नहीं देखना चाहिए, वो सारी चीज़ें आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले स्मार्टफोन की बात करते हैं ब्रांड की, तो वो है Xiaomi। Xiaomi के आपको कौन से फोन से बच के रहना चाहिए 15,000 की रेंज में। सबसे पहला डिवाइस है Xiaomi Redmi Note 5। यार आपको वही पुराना स्नैपड्रैगन का 625 मिलता है, ना ही इसमें डुअल कैमरा का सेटअप है, ना ही सेल्फी कैमरा है, ना ही पोर्ट्रेट मोड है, ना ही आपको कुछ अच्छा खासा नया कुछ देखने को मिलता है। तो वही पुराना सा Redmi Note 4 ही है, सिर्फ आपको 18:9 का डिस्प्ले मिल जाता है और कुछ भी मेजर चेंजेस नहीं है। नेक्स्ट स्मार्टफोन है Redmi Y2। Camera no doubt इसमें वन ऑफ the best है 10,000 की रेंज में, बट उसके अलावा आपको ये फोन में कुछ भी देखने को नहीं मिलता है। बैटरी भी कम है, परफॉर्मेंस वही स्नैपड्रैगन 625 जैसे कि मैंने आपको बताया, बॉडी भी प्लास्टिक की बनी हुई है तो इसमें भी कुछ खास नहीं है। डिस्प्ले भी आपको सिर्फ HD+ का देखने को मिलता है। नेक्स्ट स्मार्टफोन की बात करते हैं तो ये मैं बोलूंगा मिक्स रिएक्शन है Redmi 6 Pro को लेके। यहाँ पर आपको हाँ कोई कोई चीज अच्छी है कि आपको नॉच डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, बैटरी 4000 mAh की है, बट यहाँ पर भी ऐसा कुछ नया इतना खास नहीं करा गया है कि आदमी मतलब 11,000 में ऐसा बोले कि यार Xiaomi का फोन है हमको लेना है, तो इसमें भी कुछ खास नहीं है। वही स्नैपड्रैगन का 625 है, वही बेसिक सा 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है, डुअल 4G VoLTE का सपोर्ट यहाँ भी नहीं मिलता है, ना ही फास्ट चार्जिंग वगैरह है। तो ये भी एवरेज सा फोन यहाँ पर है, जो कि Xiaomi के ये फोन से आपको बच के रहना पड़ेगा। यहाँ पर नेक्स्ट कंपनी की बात करते हैं तो आप सभी की फेवरेट सैमसंग। सैमसंग के जितने भी Mid range सेगमेंट के स्मार्टफोन है, मैं बोलता हूँ कि यार फोन आज की तारीख में मत लो, चाहे वो On 6 हो, J6 हो, On 8 हो, या आप बोल सकते हो J8 हो, या और जितने भी यहाँ पर J7 Prime हो, J7 या Max हो, जितने भी फोन है यार आपको बच के रहना है, क्योंकि यार आप 15,000 20,000 की रेंज आप स्पेंड करते हो, इतना पैसा आपको बेसिक से सेंसर देखने को नहीं मिलते, सारे फोन में नहीं मिलते हैं। मोस्टली जितने भी फोन आते हैं वो HD display के साथ में आपको देखने को मिलते हैं। फुल HD Samsung के फोन में मिलना मतलब 20-25 हजार के ऊपर जाने के हिसाब बराबर है। साथ में यहाँ पर नई फास्ट चार्जिंग देखने को मिलेगी। बेसिक से बेसिक फीचर आपको सैमसंग के 15,000 वाले फोन में देखने को नहीं मिलते हैं। तो सैमसंग से तो डायरेक्टली मैं बोलूंगा कि बच के रहो Mid range सेगमेंट के स्मार्टफोन से। हाँ, सैमसंग के जो प्रीमियम सेगमेंट के स्मार्टफोन है no doubt one of the best है, मेरे भी फेवरेट है, बट Mid range segment से आपको बच के ही रहना पड़ेगा।
नेक्स्ट ब्रांड की बात करते हैं तो हमारे इंडियन ब्रांड है माइक्रोमैक्स है, लावा है, इंटेक्स है, लेमन है, क्यूटेल है, आईटेल है, और भी बहुत सारे आपको ऑफलाइन ऑनलाइन वाले ब्रांड देखने को मिलते हैं। यार ये पहली बात तो ऐसा कुछ स्पेसिफिकेशन कमाल के निकालते नहीं है जो कि मतलब कस्टमर यहाँ पर आए परचेज करे, ना इनकी सर्विस अच्छी होती है, ना ही यहाँ पर इनके एसेसरीज मिलते हैं। तो बिल्कुल से यार ये भी फ़ोन से आपको बच के रहना है। हाँ, माइक्रोमैक्स थोड़ा बहुत कभी कभार अच्छे निकाल लेता है, बट उसमें भी यहाँ पर आपको चेक करना पड़ता है कैसे आपको यहाँ पर प्रोडक्ट मिल रहा है। तो यार ये सब ब्रांड से आपको बच के रहना है। ये सिर्फ आपको यहाँ पर फ़ोन चिटका देंगे, ऑफलाइन सेगमेंट में अगर आप जाओगे तो पकड़ा देंगे, उसके बाद में ये रिटर्न वगैरह नहीं होगा, ना ही आपको ओवरऑल जो एक्सपीरियंस है वो इतना बढ़िया से आपका नहीं रहेगा। और सिर्फ आप ये मत सोचना कि यार इंडियन ब्रांड है पैसा दूंगा तो यार इंडिया को आएगा, ये सब सोच के मत लेना भाई, आपका पैसा है, आपको एंड यूजर एक्सपीरियंस यहाँ पर मैटर करता है। वो आप सोचोगे कि मैं पैसा दूंगा ये वो नहीं, सारे फोन यहाँ पर चाइना से इंपोर्ट आके आते हैं, यहाँ पर बनते हैं, तो आप वो सब चीज़ को तो जाने दो, इंडिया चाइना मत करो। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं हम यहाँ पर ब्रांड की, तो वह है ओप्पो वीवो के फ़ोन। ओप्पो वीवो के भी यहाँ पर V9 V11 Pro जो है वो भी अच्छा है, ओप्पो F9 Pro भी डिसेंट डिवाइस है, बट जो 15,000 की रेंज में जैसे कि वीवो का Y83 हो गया या ओप्पो का A3s हो गया, ये सारे डिवाइस यार आपको एवरेज से स्पेसिफिकेशन देखने को मिलते हैं, सिर्फ नॉच के दम पे बेचा जा रहा है। आप पूरा उठा के देख लो, ना ही आपको फुल HD resolution देखने को मिलता है, ना ही फास्ट चार्जिंग है, ना ही कोई भी फोन में EIS का सपोर्ट है, ना ही कोई फोन में 4K video recording का सपोर्ट है, ना ही कैमरा लो लाइट में बढ़िया सी है। तो भाई 15-16 हज़ार आप स्पेंड करो तो क्यों कर रहे हो, क्योंकि मार्केट में इतने अच्छे फोन आपको देखने को मिल रहे हैं, तो ये सारे फोन में आप क्यों इन्वेस्ट करोगे, मुझे बताना नीचे कमेंट्स में। नेक्स्ट ब्रांड की बात करते हैं तो वो है ऑनर। ऑनर के भी अभी मैं बोलूंगा, देखो सुन लो, अब ये चीज ध्यान से सुनना। Honor 7X पुराना हो चुका है, Honor 9 Lite में अभी वो दम नहीं रहा है, क्योंकि बहुत सारे लोग गेमर बन गए, PUBG वगैरह खेल रहे हैं, तो Honor 9 Lite का जो किरिन का 659 है वो इतना पावरफुल नहीं है, इसका जो GPU आता है माली का, और ओवरऑल कैमरा अच्छा है, बाकी सारी चीज़ें में कुछ ना कुछ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। Honor 7X भी इतना रिकमेंड नहीं करूंगा, Honor 9 Lite भी ठीक है। बाकी Honor के जो 7C है, 7A है, 7S है, ये तो आप बोल सकते हो एक एवरेज टाइप के स्मार्टफोन है। हाँ, अगर आपको सीरियसली एक अच्छा स्मार्टफोन चाहिए Honor का, तो Honor 8X का वेट कर लो, वो बहुत ही प्रॉमिसिंग डिवाइस यहाँ पर लग रहा है। 15,000 के आसपास ये आपको लॉन्च होते हुए दिख जाएगा। और भी ब्रांड जो है वो आप बोल सकते हो थोड़े बहुत कभी चलते हैं कभी फ्लॉप हो जाते हैं, तो उससे भी आपको यहाँ पर बच के रहना है। बाकी आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे बताना नीचे कमेंट्स में, और आपको यहाँ पर ये फ़ोन में से कौन सा फ़ोन बेकार लगता है या ये रेंज में आपको कौन सा सबसे बढ़िया स्मार्टफोन लगता है मुझे बताना नीचे कमेंट्स में। और क्या आपको ये टाइप की वीडियो पसंद आती है तो मुझे वो भी बताना नीचे कमेंट्स में। और आपको कोई वीडियो देखना है इसी टाइप की या कुछ सजेशन है वो भी आप ये वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हो। मैं यहाँ पर आप लोगों के जो सजेशन है उसमें से ही टॉपिक ढूंढने की कोशिश करूंगा। तो देखो कि मेरी तरफ से आपको वीडियो पसंद आई होगी, और गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलता हूं आपसे अगले किसी वीडियो में, जब तक के लिए thank you.